जय हिंद साथियों, तो कैसे हैं आप लोग? आशा उम्मीद है आप अच्छे ही होंगे। मैं himanshu Singh आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल RUKMINI PRAKASHAN पर। जैसा कि हम लोग SSC GD के लिए मैथ का प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं और सॉल्व करने के दौरान ये चीज़ सीखने का प्रयास कर रहे हैं कि एग्जाम हॉल में क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाए, किस अप्रोच के साथ हम क्वेश्चन को सॉल्व करें ताकि कम समय में हम क्वेश्चन सॉल्व कर लें। तो उसके लिए सबसे पहला काम कि आपको कॉन्सेप्ट पर अच्छे से पकड़ होना चाहिए। कॉन्सेप्ट पे आपका पकड़ रहेगा तो आप क्वेश्चन को कर लीजिएगा। और उसके बाद जब बड़ा बड़ा कैलकुलेशन आएगा तो उस कैलकुलेशन को कैसे छोटा करेंगे, कैसे ऑप्शन के मदद से हम आंसर करेंगे। जैसे ऑप्शन का मदद लेंगे तो कभी रिमाइंडर का कॉन्सेप्ट लगा देंगे, कभी यूनिट डिजिट लगाएंगे, कभी विभाज्यता का नियम चेक करके कैसे कम समय में कर लेंगे वो सीखने का प्रयास कर रहे हैं। और इसका पीडीएफ जो है आपको RUKMINI PRAKASHAN लाइव नाम के टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया जाएगा। डेढ़ लाख से अधिक बच्चे वहां पे अपनी तैयारी को कर रहे हैं। आप भी जाइए, वहां जुड़ जाइएगा और पीडीएफ लेके एक बार उसी अप्रोच से सॉल्व कीजिए जिस अप्रोच के साथ क्लास में आपको बताया गया था, और आप वैसे कर लेते हैं, उस पर आपका पकड़ रहेगा तो एग्जाम हॉल में भी आप कम समय में क्वेश्चन कर पाइएगा। हम लोग आज का सेट नंबर 20 है, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, एक बेईमान डीलर अपने माल को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन एक केजी के बजाय 950 ग्राम के गलत वजन का प्रयोग करता है, उसका लाभ प्रतिशत बताइए। सबसे पहले वो क्रय मूल्य पर बेचने का दावा किया, लेकिन एक केजी के स्थान पर वह कितना दे रहा है, तो 950 ग्राम दे रहा है, तो उसको लाभ होगा। वो कम दिया तो उसको लाभ हुआ होगा। अब कैसे पता करेंगे कि कितना प्रतिशत लाभ हुआ, तो रेशियो से हम इस प्रश्न को बना लेंगे। और कैसे रेशियो बनाएंगे, तो आपको कहे थे इस टाइप का प्रश्न जब भी आए तो आप रेशियो कम से ज़्यादा बनाइएगा। ध्यान रखिएगा, जब भी लाभ हो तो रेशियो कम से ज़्यादा। तो कम वाला मान कितना है, आप कहिएगा कम वाला मान तो आपका 950 था, और ज़्यादा वाला मान कितना है, तो ज़्यादा वाला मान 1000 है। अब 50 से काट लीजिएगा तो रेशियो क्या बन जाएगा, उन्नीस अनुपात बीस, यानी सीपी के स्थान पे क्या लिखिएगा 19 और एसपी के स्थान पर 20। कितना का लाभ है, तो कहिएगा लाभ है तो प्लस लिख लेते हैं। कितना का लाभ, एक का लाभ, किस पर, तो 19 पर, और प्रतिशत में लाने के लिए 100 से गुना कर देना है। अब एक बट्टा उन्नीस और गुना होगा 100 से, तो सौ बट्टा उन्नीस, और सौ बट्टा उन्नीस को आप सॉल्व कर लीजिएगा तो पाँच पूर्णांक पाँच बट्टा उन्नीस प्रतिशत आपका आंसर आ जाएगा।
तो इस टाइप के प्रश्न को करने के लिए आपको एक चीज हमेशा ध्यान रखना है, जब भी लाभ हो तो रेशियो कम से ज्यादा, जब भी लाभ हो तो रेशियो कम से ज्यादा, और जब जब हानि हुआ हो तो रेशियो ज्यादा से कम लिखिएगा। और आप रेशियो मेथड से इस प्रश्न को हमेशा बनाने का प्रयास कीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति धारा के विपरीत दिशा में 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और धारा की दिशा में 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नाव चला सकता है। स्थिर जल में व्यक्ति की नौकायन चाल और धारा की चाल ज्ञात कीजिए। अब ये कॉन्सेप्ट आपको मालूम होता तो आप देखते और आंसर कर देते 2 से 3 सेकेंड में। अब उसका कॉन्सेप्ट क्या है बोथ एंड स्ट्रीम का, तो जब भी धारा के दिशा में जाएंगे तो चाल दोनों जुटेगा, यानी नाव का चाल और धारा का चाल जुट के आता है धारा के दिशा में। तो धारा के दिशा में 20 है ना, तो नाव के चाल को आप x मान लीजिए, धारा के चाल को y मान लीजिए। तो आप क्या लिखिएगा कि x प्लस वाई कितना है, 20 है, धारा के दिशा में 20 किलोमीटर प्रति घंटा से जा रहा। और जब भी विपरीत दिशा में जाएंगे तो चाल घट जाता है, तो x माइनस वाई लिखेंगे। x आपका नाव का चाल है, y आपका धारा का चाल है, तो x माइनस वाई आप क्या लिखिएगा, तो कहिएगा 12 किलोमीटर प्रति घंटा। अब आपको x और y का मान निकालना है, तो इन दोनों को आप जोड़ लीजिएगा और आधा कर दीजिएगा, तो x का मान y से y कटेगा और 2x का मान 32 हो जाएगा। फिर x निकालिएगा तो x आपका 16 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। Y का मान निकालना हो तो दोनों को घटा के आधा कर दीजिएगा। Y जब निकालने आइएगा तो x x कटेगा, 2y बराबर आपका 8 हो जाएगा। Y का मान निकालिएगा 4 किलोमीटर प्रति घंटा होगा। कहाँ है 4 किलोमीटर और 16, x के स्थान पर 16, यानी नाव का चाल 16 और धारा का चाल 4 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप ऑप्शन नंबर सी में देखिएगा तो आपके ऑप्शन नंबर सी में क्या है, 16 किलोमीटर प्रति घंटा और 4 किलोमीटर प्रति घंटा। और आप कॉन्सेप्ट जानते तो तुरंत जोड़ के आधा घटा के आधा करते आपका आंसर आ जाता। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा ना, अगला क्वेश्चन है, एक ठोस लंबवृत्तीय बेलन के पदार्थ को उसी त्रिज्या, इस लाइन पे ध्यान दीजिएगा, उसी त्रिज्या वाले एक ठोस शंकु के आकार में परिवर्तित किया जाता है। यदि बेलन की ऊंचाई 8.8 सेंटीमीटर है तो शंकु की ऊंचाई बताइए। एक बेलन को पिघलाया गया और उस बेलन की जो त्रिज्या थी ना, उसी त्रिज्या का एक शंकु बनाया गया।
एक का ऊंचाई दे दिया, एक का ऊंचाई आपसे पूछा, तो आपको कॉन्सेप्ट क्या बताए थे कि जब भी एक आकृति को पिघलाकर कोई दूसरी आकृति का रूप दिया जाए तो उस केस में हम दोनों आकृति का आयतन बराबर कर देते हैं, आयतन इक्वल करते हैं। एक का मान दिया रहेगा, उससे आप पूछ लेगा तो किसको पिघलाया, बेलन को। तो बेलन का आयतन क्या होता है, कहिएगा बेलन का आयतन तो पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई आर स्क्वायर और एच के स्थान पर आपको क्या लिखना है, आठ दशमलव आठ सेंटीमीटर। बेलन की ऊंचाई आपको मालूम था कि आठ दशमलव आठ सेंटीमीटर है। अब शंकु का आयतन उस साइड लिखा जाएगा, पिघला के शंकु बनाए हैं तो शंकु का आयतन क्या होता है, वन बट्टा three pi R square. R के स्थान पर यहाँ भी स्मॉल are, यहाँ भी स्मॉल आर. ऐसा क्यों? क्योंकि प्रश्न में कहा है उसी त्रिज्या वाले, यानी दोनों का त्रिज्या बराबर है। अब क्या करेंगे, बेलन का ऊंचाई, ये शंकु की ऊंचाई। अब इस साइड बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच और इस साइड शंकु का आयतन वन बट्टा three pi R square H. अब देखिएगा कुछ कुछ यहाँ कट रहा है, तो क्या क्या आपका कट जाएगा। अब कहिएगा पाई से पाई कट जाएगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा। अब यहाँ आठ दशमलव आठ है और तीन से गुना कर दीजिएगा, उस साइड केवल एच बचेगा, तो एच का मान कैसे निकलेगा, तीन गुने आठ दशमलव आठ। अब गुना कीजिएगा तो आपका एच का मान कितना आ जाएगा, छब्बीस दशमलव चार। तो कहाँ है छब्बीस दशमलव चार सेंटीमीटर, तो आपके ऑप्शन नंबर सी में क्या है, छब्बीस दशमलव चार सेंटीमीटर। अब छब्बीस दशमलव चार सेंटीमीटर जो था शंकु का क्या निकल गया, ऊंचाई निकल गया। यानी उस बेलन को पिघलाकर जो शंकु बनाए थे उस शंकु का ऊंचाई कितना है, तो छब्बीस दशमलव चार सेंटीमीटर। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉनिक गीजर को अंकित मूल्य पर 15% और 4% की कार्मिक छूट देने के अतिरिक्त दो सौ चौवालीस रुपया कम करने के बाद इकहत्तर सौ में बेचा जाता है, गीजर का अंकित मूल्य क्या होगा? यानी दो सौ चौवालीस रुपया कम किए, उसके बाद कितना में बेचे हैं, तो आप कहिएगा इकहत्तर सौ में बेचे हैं। वो दो सौ चौवालीस नहीं कम करते तो कितना में बेचते, तो इकहत्तर सौ से दो सौ चौवालीस ज़्यादा में बेचते। तो अब अंकित मूल्य को मान लीजिए कि x होगा अंकित मूल्य, और इस पे कितना छूट दिए पहली बार में, पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत छूट दिए तो पचासी प्रतिशत दिए। अब प्रतिशत हटाएंगे, नीचे में सौ आएगा, पचासी बट्टा सौ को आप काट लीजिएगा, सत्रह बट्टा क्या आ जाएगा, बीस आ जाएगा। फिर अगली बार क्या करते हैं, फिर चार प्रतिशत का छूट देते हैं, तो अब इसका छियानवे प्रतिशत पर दिए तो इसका क्या करेंगे, छियानवे और बट्टा में सौ लिखिए, या इसको काट के आप चौबीस बट्टा पच्चीस भी लिख सकते हैं। कितना लिख सकते हैं आप, चौबीस बट्टा पच्चीस, तो चौबीस बट्टा पच्चीस लिखिए और बराबर में क्या लिखेंगे, इसमें से दो सौ चौवालीस रुपया छूट नहीं देते तब कितना में बेचते, तो इकहत्तर सौ और प्लस दो सौ चौवालीस, तो आप क्या कहिएगा तिहत्तर सौ चौवालीस में बेचते। अब तो आपको यहाँ काटा कुट्टी करना होगा, तो सबसे पहले हम सत्रह से काटते हैं इसको। आप इसको सत्रह से काटिएगा तो सत्रह यहाँ कट जाएगा और यहाँ काटिएगा इससे तो सत्रह चौके अड़सठ, उसके बाद आपका क्या बचेगा, पाँच बच जाएगा, फिर सत्रह तिया इक्यावन और फिर सत्रह दूना चौंतीस। अब चौबीस से काटिएगा तो चौबीस से आपका ये कितना बार में कट जाएगा, अट्ठारह बार में चौबीस से ये पूरा पूरा कट जाएगा। अब x का मान आप कैसे निकालिएगा, तो x का मान निकालने के लिए अब आपको क्या करना है, तो x बराबर बीस गुने पच्चीस, तो बीस को आप पच्चीस से गुना करिए और गुना में आपका क्या आ जाएगा, वो अठारह आ जाएगा, फिर अठारह से गुना कर दीजिए। अब बीस को आप पच्चीस से गुना कीजिएगा तो पाँच सौ होगा और पाँच सौ को अट्ठारह से गुना कर दीजिएगा तो नौ हज़ार हो जाएगा। कहाँ है नौ हज़ार, आपके ऑप्शन नंबर सी में क्या था, नौ हज़ार। क्वेश्चन केवल एक लाइन का था, इतना लिखना है और दो बार छोटा छोटा काट के आप आंसर कर लेते हैं। और बहुत बच्चे क्या करेंगे, यहाँ से फिर घटाएंगे दो सौ चौवालीस, एक स्टेप ज़्यादा बनाएंगे, तो आप वो एक स्टेप ज़्यादा ना बना के लास्ट में जो कहा गया दो सौ चौवालीस रुपये और छूट देंगे तब इकहत्तर सौ में बेचते हैं, तो आप वो छूट नहीं दीजिए और उसको तिहत्तर सौ चौवालीस के बराबर कर लीजिए, फिर काट के अंकित मूल्य निकाल दीजिए। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, तो अगला क्वेश्चन है, प्रिया अपनी वस्तु के अंकित मूल्य पर पाँच प्रतिशत की छूट देती है और फिर भी अठारह प्रतिशत का लाभ अर्जित करती है। किसी वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा यदि उसका अंकित मूल्य नौ सौ चौवालीस रुपया है। यानी पहले ये अंकित मूल्य पर छूट दी है, बेची, उसके बाद फिर भी इसको लाभ हुआ। तो इस टाइप के लिए आपको एक फॉर्मूला बताए थे कि इस प्रकार का प्रश्न जब भी आए तो एक गोल्डन फॉर्मूला है सीपी से एमपी का रेशियो, आप उसको याद रखिएगा। उस टाइप का प्रश्न बार बार हर सेट में पूछा जाता है। कभी आपसे तुलना करवा के एक का मान दे के एक पूछ लेगा, जैसे अभी आपका अंकित मूल्य दे दिया क्रय मूल्य पूछ लिया, कभी क्रय मूल्य दे देगा अंकित मूल्य पूछ लेगा, कभी उसका अनुपात पूछ लेगा कि क्रय मूल्य से अंकित मूल्य का क्या अनुपात रहा होगा, कभी पूछेगा अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक रहा होगा। तो फॉर्मूला आप ध्यान रखिएगा, वो फॉर्मूला आपका क्या है, सीपी बट्टा एमपी। सीपी बोले तो क्रय मूल्य और एमपी बोले तो अंकित मूल्य। फार्मूला ये ध्यान रखना है कि हंड्रेड परसेंट और माइनस में डी बोले तो डिस्काउंट परसेंट, और नीचे में आपका क्या आएगा तो हंड्रेड परसेंट और प्लस में पी बोले तो प्रॉफिट परसेंट। ये सीपी से क्या होगा, आपका एमपी का रेशियो होगा। इसी फार्मूला पे आप बैठाते हैं तो ऊपर में आपका सीपी है, डिस्काउंट कितना दिया तो पाँच प्रतिशत छूट दिया, सौ में से पाँच घटाइएगा तो कितना आ जाएगा, कहिएगा सीपी ऊपर में है, ऊपर पंचानवे होगा, और नीचे क्या लिखिएगा अठारह प्रतिशत लाभ हुआ तो सौ प्लस अठारह तो क्या आ जाएगा एक सौ अठारह। यानी ये है, ये एमपी है, कटेगा तो काटिए और नहीं कटेगा तो छोड़ दीजिए। और ये एमपी है अनुपात में, और रियल में अंकित मूल्य यानी एमपी कितना है तो कहिएगा 944 है। तो ये 118 रियल में किसके बराबर है तो कहिएगा रुपया 944 के बराबर है। तो ये कितना गुना है उसका, तो आप कहिएगा ये आपका 8 गुना है। तो ये भी कितना गुना हो जाएगा क्रय मूल्य, ये आपका क्रय मूल्य था पचपन पंचानवे यूनिट, तो ये भी अपने आप का 8 गुना होगा। अब ये कैसे 8 गुना है वो कैसे पता करेंगे, तो 944 में 118 से भाग दीजिएगा, 8 बार में कटेगा, यानी इसमें 8 से गुना होके 944 आया। उसी प्रकार पंचानवे में 800 गुना करके जो भी आएगा वो आपका क्रय मूल्य होगा। तो आप गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, 800 में से 40 कम 760, कितना हो जाएगा जब पंचानवे को 8 से गुना कीजिएगा रियल में रुपया में तो 760। अब कहिएगा कैसे आप गुना कर लिए, तो थोड़ा देर के लिए इसको 100 मान लिए और 100 को 8 से गुना कर दिए तो 800 आ जाएगा, और ये 100 से 5 कम था तो 8 पंचे 40, 40 घटा दिए 800 में से। ऐसे गुना भाग को हम एग्जाम हॉल में कम कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा ना, तो आपका अगला क्वेश्चन है, यदि x और y का अनुपात 3 4 है तो x और y के बीच संबंध ज्ञात कीजिए। इस क्वेश्चन में आपको x और y का अनुपात दे दिया, अब दोनों में क्या संबंध है वो ऑप्शन दे रखा है, उस ऑप्शन में से बताइए कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो पहला ऑप्शन देखिएगा, पहले ऑप्शन में क्या कहा जा रहा है, x y का 75% है, मतलब x 3 है y 4 है, तो x बोले तो 3 किसका, तो y का कितना प्रतिशत है निकालिएगा तो 100 से गुना करना होगा, यानी 3 4 का कितना प्रतिशत है तो आपका आ जाएगा 75%। और उसके बाद आगे भी कुछ कहा गया, आगे क्या कहा गया है, और y x का 133.33% है, तो y है कितना, तो कहिएगा y अनुपात में 4 है, किससे तुलना किया है, x से, कहा y x का कितना प्रतिशत है, तो y 4 है, 4 3 का कितना प्रतिशत है तो 100 से गुना कर देंगे। किसी को भी प्रतिशत में लाना है तो 100 से गुना करना पड़ेगा ही। अब इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो कितना आ जाएगा आपका 133.33%। इसका मतलब कि पहला कंडीशन जो भी बात बोला गया वो आपका क्या है, सही है। तो आपका आंसर क्या हो जाता, ऑप्शन नंबर ए।
अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सात है। तीन संख्याएं चार पाँच छः के अनुपात में है और उसका लघुत्तम समावर्तक 180 है, उसका महत्तम समावर्तक डैश होगा, उसका महत्तम समावर्तक क्या होगा। संख्या रियल में नहीं दिया, संख्या का क्या दिया, अनुपात दिया कि संख्या चार पाँच और छः के अनुपात में है, उसका लौसौ दे दिया और मौसौ पूछ रहा है। तो अनुपात में जब भी संख्या देना तो आप तो अनुपात में भी क्वेश्चन को बना सकते हैं, लेकिन समझाने के लिए थोड़ा दूर के लिए सबको आप x मान लीजिए कि ये संख्या चार एक्स है, ये पाँच एक्स है, ये छः एक्स है। अनुपात में है तो पक्का चार पाँच छः तो होगी नहीं, तो हम कांस्टेंट कोई लगा लेंगे कि संख्या चार एक्स पाँच एक्स और छः एक्स होगी। ठीक है, तो अब संख्या चार एक्स पाँच एक्स छः एक्स का लॉसो कितना है, लॉसो बोले तो एलसीएम एक सौ अस्सी है। आप लॉसो निकालिए तो आपको लॉसो कितना आएगा, यानी एलसीएम। तो आप निकालिएगा छः एक्स और पाँच एक्स और चार एक्स का लॉसो, तो कहिएगा साठ एक्स हो जाएगा। सब में हम थोड़ा देर के लिए x लगा लिए थे कि संख्या का जो अनुपात है ना, इसमें यहाँ आप x लगा लीजिए, यहाँ भी आप x लगा लीजिए और यहाँ भी आप x लगा लीजिए। फिर इसका लॉसो निकालिए तो लॉसो आ गया साठ एक्स और आपसे क्या पूछा गया, एच सी एफ पूछा गया, तो आप एच सी एफ निकालिए तो एच सी एफ आ जाएगा x। क्यों, चार एक्स पाँच एक्स छः एक्स का एच सी एफ एक्स आएगा। अब कहिएगा सॉल्व कैसे करेंगे, हमसे x का मान पूछा गया और दोनों चीज आप निकाल लिए। साठ एक्स निकाले आप लॉसो, और लॉसो है रियल में कितना, कहिएगा एक सौ अस्सी है। तो इस साठ एक्स का मान कितना दे रखा है, कहिएगा एक सौ अस्सी दे रखा है। यहाँ से x का मान निकालिएगा तीन आ जाएगा। आपसे क्या पूछा, एच सी एफ पूछा, यानी x पूछा, x के स्थान पे क्या रखिएगा, तीन रखिएगा। आपका एच सी एफ क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। कहाँ था तीन, आपके ऑप्शन नंबर ए में। पहले आप x मानिए और x में बताइए कि लॉसो और मौसो क्या है, फिर एक दे रखा था उससे तुलना करके x का मान निकल जाएगा, फिर जो आपसे पूछा गया वो आप बता दीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, तो अगला क्वेश्चन भी अगर इस प्रतिशत का आपको भिन्न याद होता और कैलकुलेशन कम समय में आप करते तो बहुत कम समय का क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन इजी है, क्वेश्चन बहुत टफ नहीं है, लेकिन इसमें जो कैलकुलेशन आएगा उस कैलकुलेशन को ऑप्शन के मदद से कैसे हम कम करेंगे। आइएगा पढ़ते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन कहा, एक गांव की जनसंख्या में पहले वर्ष में साढ़े बारह प्रतिशत की वृद्धि होती है और दूसरे वर्ष में आठ प्रतिशत की कमी होती है। यदि गांव की वर्तमान जनसंख्या बत्तीस सौ है तो दो वर्ष बाद गांव की जनसंख्या कितनी होगी। तो पहले वर्ष साढ़े बारह प्रतिशत वृद्धि है ना, तो साढ़े बारह प्रतिशत का फ्रैक्शन आपको याद होना चाहिए। कहिएगा कितना, तो एक बट्टा आठ है, वृद्धि है तो जोड़ेंगे, जोड़ के नौ बट्टा आठ लिखेंगे, यानी आठ होगा अनुपात में तो एक का वृद्धि होके आठ से नौ होगा। अब ये साढ़े बारह प्रतिशत का फ्रैक्शन एक बट्टा आठ है, वो आपको कैसे पता होगा? तो जब भी आपको प्रतिशत का क्लास बताएंगे तो उसमें सभी प्रतिशत को भिन्न में कैसे बदलते हैं वो आपको बता देंगे, वो आपको ध्यान में रहेगा, आप कम समय में क्वेश्चन कर लीजिएगा। तो कहिएगा कितना जनसंख्या था वर्तमान में, तो वर्तमान में आपका बत्तीस सौ था, और पहले वर्ष में कितना वृद्धि हुआ, तो साढ़े बारह प्रतिशत किससे गुना कर देंगे, नौ बट्टा आठ से। साढ़े बारह प्रतिशत का मान एक बट्टा आठ, वृद्धि हो तो जोड़ के गुना करेंगे नौ बट्टा आठ से। और दूसरे वर्ष में आठ प्रतिशत की कमी हुआ, तो यहाँ से अब आठ प्रतिशत का आप कमी कर लीजिएगा, तो आठ प्रतिशत कमी मतलब बिरानवे प्रतिशत, प्रतिशत हटाइएगा नीचे में सौ आएगा। यहाँ बिरानवे प्रतिशत लिखिएगा, प्रतिशत हटेगा, नीचे में सौ आएगा। अब इसी को सॉल्व करके आंसर करना है, तो जीरो से जीरो तो काट लीजिएगा, उसके बाद गुना भाग थोड़ा सा मुश्किल होगा, तो उसको कैसे कम करें वो सीखना है हम लोग को। अब देखिए यहाँ गुना कीजिएगा तो आठ सौ हो जाएगा नीचे में, और बत्तीस को काटिएगा तो कितना बार में आपका कट जाएगा, चार बार में ये आपका पूरा पूरा कट जाएगा। अब नौ चौके छत्तीस, और छत्तीस को फिर किससे गुणा करना होगा, बिरानवे से। तो क्या एग्जाम में गुना करने जाएंगे? बिल्कुल नहीं, हम यहाँ इकाई अंक चेक कर लेंगे और इकाई अंक के कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन को बनाएंगे। तो यहाँ इकाई अंक क्या है, छः है, यहाँ इकाई अंक क्या है, दो है, तो छः को दो से गुना करेंगे तो बारह आएगा, यानी आंसर का इकाई अंक कितना होगा, दो होगा। आंसर जो भी हो लेकिन उसके लास्ट का अंक दो होना चाहिए। तो अब कहाँ कहाँ दो नहीं है, तो कहिएगा ऑप्शन नंबर यहाँ दो नहीं है और यहाँ भी दो नहीं है, ये दोनों आंसर नहीं होगा। अब इन दोनों में कौन सा आंसर होगा, यहाँ भी दो है यहाँ भी दो है, तो हम ये देख रहे हैं कि मेरा आंसर जो भी आ रहा है ना वो छत्तीस से गुना होके आ रहा है, और छत्तीस से गुना हो रहा है तो नौ का भी वो गुणज है, इसमें नौ भी छुपा हुआ है, नौ गुने चार है। अब आंसर जो भी आएगा ना वो नौ से पूरा पूरा कटेगा, क्योंकि ये छत्तीस से गुना होके आंसर आ रहा है। तो दोनों ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन आपका नौ से कट रहा है ये चीज आप चेक कर लीजिए। तो नौ का नियम क्या है कि कौन सी संख्या नौ से कटेगी, तो उसके लिए क्या चेक करना होगा, यदि किसी संख्या के अंकों का योग नौ से कट जाए तो वो पूरी संख्या नौ से कट जाती है। संख्या के अंकों को जोड़ लीजिए, यदि अंकों का जोड़ नौ से कट गया तो पूरी संख्या नौ से कट जाएगी। अब ऑप्शन नंबर बी में देखिएगा अंकों का जोड़ कितना है, तो तीन तीन छः एक सात और दो नौ, ये पूरी संख्या नौ से कट रही है। और इस ऑप्शन में देखिएगा तो चार तीन सात एक आठ दो दस, इसका जोड़ दस आया, ये नौ से नहीं कटेगी। तो आंसर आप क्या क्या हो जाता, बी हो जाता। और ये काम आप शुरू में भी चेक कर सकते थे, जब बत्तीस सौ का आप किए ना नौ बट्टा आठ, तो आपको चेक करना था आंसर नौ का क्या होगा, गुणज होगा। नौ का गुणज चेक करके कम समय में आप आंसर कर सकते थे इस प्रश्न का।
वैसे प्रश्न कोई टफ नहीं था, इस प्रश्न को सभी बच्चे करेंगे, लेकिन एग्जाम हॉल में प्रश्न करना केवल महत्वपूर्ण नहीं है, आपको कम समय में प्रश्न को करना है, तभी आप अगले बच्चे से आगे हो पाइएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 9 है और ये बहुत बेहतरीन प्रश्न है। ये प्रश्न जब भी आता है एग्जाम हॉल में तो मैक्सिमम लोग इस प्रश्न को छोड़ते हैं। और इस प्रश्न में दो चीज पूछ लिया गया है, कभी-कभी तो एक चीज ही पूछा जाता है, यहाँ दो चीज पूछ लिया गया। तो क्या-क्या पूछा है वो समझते हैं हम लोग। क्वेश्चन में कहा कि एक ही बिंदु से शुरू होने वाले 5000 मीटर की एक वृत्ताकार दौड़ में दो प्रतियोगियों ए और बी की चाल क्रमशः 36 किलोमीटर प्रति घंटा और 54 किलोमीटर प्रति घंटा है। यदि वे विपरीत दिशा में और समान दिशा में दौड़ते हैं तो दोनों स्थिति में ट्रैक पर उन्हें पहली बार मिलने में समय के बीच का अंतर सेकेंड में ज्ञात कीजिए। आप पहले क्वेश्चन आया होगा, पहले का सेट आप किए होइएगा, तो वहां केवल ये क्वेश्चन था कि समान दिशा में जाते हैं तो पहली बार मिलने में समय बताइए, या विपरीत दिशा में जा रहे हैं तो पहली बार मिलने में समय बताइए। यहाँ वो ना पूछ के यहाँ पूछा एक बार समान दिशा में जा रहे हैं और एक बार विपरीत दिशा में, है ना। यदि वे विपरीत दिशा में और समान दिशा में दौड़ते हैं तो उन दोनों के बीच ट्रैक पर पहली बार मिलने में समय का अंतर बताइए। तो अलग-अलग हम समय निकाल लेते हैं कि जब समान दिशा में गए होंगे तो कितना समय बाद पहली बार मिले होंगे, और जब विपरीत दिशा में गए होंगे तो कितना समय बाद पहली बार मिले होंगे। तो दूरी के स्थान पे तो 5000 मीटर लेंगे और चाल के स्थान पर सापेक्ष चाल आएगा, क्योंकि दो व्यक्ति है, एक केस में समान दिशा है, एक केस में विपरीत दिशा है। जब वो समान दिशा में जाएंगे तो सापेक्ष चाल उनके चालों का अंतर होता है, और जब वो विपरीत दिशा में जाएंगे तो सापेक्ष चाल उनके चालों का योगफल होता है। तो दोनों केस में आप समय निकालिएगा। फर्स्ट केस में समय निकालने जाइएगा, उसको हम मान लेते हैं आपका टी वन। टी वन कब? जब वो समान दिशा में जाते होंगे तब, और समान दिशा में जाते होंगे तो दूरी तो 5000 मीटर ही होगा, और चाल निकालना है हमको। समय बराबर क्या होता है? दूरी बट्टा चाल, या दूरी बराबर चाल गुने समय। तो वहां से समय निकालिएगा तो दूरी बट्टा चाल, तो दूरी के स्थान पर 5000 मीटर लिखेंगे, और समान दिशा में जाए तो चाल घटेगा, यानी चाल का अंतर लेंगे तो अंतर कितना है? 54 और 36 का 18 है। ये समान दिशा के लिए है, 18 किलोमीटर प्रति घंटा में है। इसको आप मीटर प्रति सेकेंड में लाइएगा पाँच बट्टा अठारह से गुना करके। क्यों? क्योंकि दूरी आपका मीटर में था तो चाल भी आपका मीटर प्रति सेकेंड में होना चाहिए। अभी 18 से आप 18 को काट लीजिएगा, इस पाँच से उसमें भाग दे लीजिएगा तो आपका फर्स्ट केस में यानी समान दिशा में कितना समय आ जाएगा, तो कहिएगा एक हज़ार सेकेंड लगेगा जब वो समान दिशा में जाएंगे तब। अब विपरीत दिशा में समय निकालते हैं यानी टी टू का मान निकालते हैं, तो विपरीत दिशा में भी दूरी तो आपका पाँच हज़ार मीटर ही रहेगा और चाल के स्थान पर चाल को जोड़ेंगे तो दूरी के स्थान पे क्या लिखिएगा, दूरी के स्थान पर 5000 मीटर और चाल के स्थान पर सापेक्ष चाल विपरीत दिशा में है तो दोनों चाल को जोड़ेंगे, चौवन और छत्तीस को जोड़ लीजिएगा तो आपका क्या आ जाएगा, नब्बे आ जाएगा। और ये किलोमीटर प्रति घंटा में है, पाँच बट्टा अठारह से गुना करके मीटर प्रति सेकेंड में ले आइए, अठारह से काटिएगा कितना बार में कट जाएगा, पाँच बार में कट जाएगा। फिर पाँच को पाँच से गुना कीजिएगा तो पच्चीस होगा और पच्चीस से पूरा में भाग दे लीजिएगा तो कितना समय आ जाएगा, कहिएगा दो सौ सेकेंड आ गया। यानी ये जब वो समान दिशा में गए तब कितना समय लगेगा पहली बार मिलने में, और ये जो समय है जब वो विपरीत दिशा में गए तब पहली बार मिलने में कितना समय लगेगा। तो एक में एक हजार है, एक में दो सौ सेकेंड आया, तो दोनों के बीच अंतर कितना है, तो कहिएगा एक हजार में से दो सौ घटाएंगे, आठ सौ सेकेंड का क्या था, अंतर था। कहाँ था आठ सौ सेकेंड, तो ऑप्शन नंबर बी में। ये बस जब भी आएगा ना तो आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से पता होगा तभी आप उसको कीजिएगा, और उसी सब प्रश्न को जब आप कम समय में करने लग जाइएगा तो समझिए आप, आप सिलेक्शन के करीब है। अब आप अगले बच्चे से आगे हो सकते हैं उन सब प्रश्न को यदि आप कर लेते हैं तब। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा तो ये भी क्वेश्चन फार्मूला पर आधारित है, सभी बच्चे इसको करेंगे, लेकिन इसको कम समय में कैसे किया जाए वो आपको सीखना है। तो सीखते हैं हम लोग। कहा है यदि एक शंकु के आधार की त्रिज्या और तिर्यक ऊंचाई क्रमशः 17 सेंटीमीटर और 25 सेंटीमीटर है तो शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। ये तो फॉर्मूला पर है, लेकिन गुना भाग को हम कैसे कम करेंगे, तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बोले तो टोटल सरफेस एरिया होता क्या है शंकु के लिए, तो आप कहिएगा पाई आर और इंटू में आर प्लस एल होता है। सबका मान रखना है और सॉल्व कर देना है। तो यहाँ क्या रखिएगा आप पाई के स्थान पर, तो कहिएगा पाई के स्थान पर बाईस बट्टा सात रखेंगे। आर के स्थान पर क्या दे रखा है, तो सत्रह सेंटीमीटर, तो आर के स्थान पे आप सत्रह लिख लीजिएगा और अंदर में सत्रह प्लस पच्चीस कीजिएगा, एल प्लस आर है या आर प्लस एल है, दोनों को जोड़ लीजिएगा सत्रह और प्लस में क्या कीजिएगा पच्चीस कीजिएगा, तो सत्रह पच्चीस को जोड़िएगा तो बयालीस आएगा और इस सात से काट लीजिएगा इस बयालीस को, इस पूरे बयालीस को, तो कितना बच जाएगा, छः बचेगा। इसको एक स्टेप हम छोटा कर लिए कि सत्रह पच्चीस को जोड़ेंगे तो बयालीस और इस सात से काट लेंगे तो वहाँ छः बचेगा। अब कैसे आंसर करेंगे, तो बाईस तो आना ही आना है, गुना में फिर सत्रह है और गुना में क्या है आपका छः है। तो इसी गुना को ना करें और कम समय में कैसे हम आंसर करते, तो इकाई अंक चेक करते, देखते हैं दो को सात से गुना करेंगे तो सात दूना चौदह, इकाई अंक चार बनेगा। अब उस चार को छः से गुना करेंगे तो छः चौके चौबीस, चौबीस का इकाई अंक चार, यानी आंसर का भी इकाई अंक क्या होगा, चार होगा। तो केवल एक ही वैसा ऑप्शन था जहां आंसर का इकाई अंक क्या था, चार था। तो ये गुना भाग जो बच्चे नहीं करेंगे वही थोड़ा कम समय में क्वेश्चन को कर सकते हैं। यहाँ आप इकाई अंक का कॉन्सेप्ट लगाते और क्वेश्चन को बना लेते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, एवरेज का क्वेश्चन है। ये प्रश्न केवल और केवल दो से तीन सेकंड का है, केवल यदि आपको अच्छा कॉन्सेप्ट मालूम है तब। अगर बेसिक से बनाइएगा तो थोड़ा सा समय लगेगा, दस बीस सेकंड लग जाएगा, और कॉन्सेप्ट से बनाइएगा, कॉन्सेप्ट पर पकड़ होगा, आपको मालूम होता, तो ये दो से तीन सेकंड का क्वेश्चन था। अब कैसे बनाएंगे क्वेश्चन वो सीखिएगा। तो कहा ग्यारह संख्याओं का औसत साढ़े सात है, औसत साढ़े आठ करने के लिए इसमें कौन सी बारहवीं संख्या जोड़ी जानी चाहिए। अब ग्यारह संख्याओं का औसत सात दशमलव पाँच है, तो ग्यारह संख्याओं का योग कितना होगा, तो ग्यारह गुने सात दशमलव पाँच। तो आप ग्यारह का योग निकालिएगा तो कहिएगा ग्यारह और गुना में सात दशमलव पाँच लिखेंगे, और इसमें कौन सी बारहवीं संख्या जोड़े तो उसको भी ऐड कर दीजिए। बारहवीं संख्या को मान लिए कि वो संख्या x होगी, तो ये ग्यारह संख्या का योग है और प्लस में बारहवीं संख्या, ये आपको बेसिक बता रहे हैं, और फिर बेसिक के बाद एग्जाम हॉल में कैसे करते वो भी आपको बताएंगे। तो ये टोटल बारह का योग हो गया, और ये किसके बराबर होगा, तो आगे कहा गया कि बारह संख्या का औसत क्या हो जाए, आठ दशमलव पाँच हो जाए। तो इधर बारह का योग इधर बारह के योग के बराबर होगा। अब इसको गुना कर लीजिएगा तो आपका कितना आ जाएगा, आप कहिएगा बिरासी दशमलव पाँच होगा। अब इसको कैसे किए, तो सबसे पहले हम इसको थोड़ा देर के लिए दस से गुना कर दिए, पचहत्तर आया और उसमें सात दशमलव पाँच जोड़ लिए, और प्लस में क्या लिखेंगे तो x लिखिएगा और उस साइड गुना कीजिएगा तो बारह आठ छियानवे और छियानवे के बाद छः उसमें ऐड कर देंगे तो आपका कितना हो जाएगा, एक सौ दो हो जाएगा। फिर x का मान निकालिएगा तो आपका x का मान कितना आ जाएगा, तो एक सौ दो में से बिरासी दशमलव पाँच को घटा लीजिएगा तो उन्नीस दशमलव पाँच आपका क्या आएगा, आंसर आ जाएगा। कहाँ है उन्नीस दशमलव पाँच, तो ऑप्शन नंबर सी में। ये तो रहा इसका बेसिक तरीका कि बेसिक से इस क्वेश्चन को कैसे करें और एग्जाम हॉल में इसी को कैसे करना था वो सीखिए। तो आप कहिएगा ग्यारह संख्याओं का औसत साढ़े सात था, तो बारहवीं संख्या जो भी जोड़े होंगे ना वो भी साढ़े सात तो होना ही चाहिए, तो साढ़े सात तो उसको होना ही चाहिए, तो साढ़े सात तो वो होगा ही होगा। और उसके आने से औसत में कितना वृद्धि हुआ, तो कहिएगा पहले साढ़े सात था, आज साढ़े आठ हो गया, तो वृद्धि कितना का हुआ, एक का वृद्धि हुआ तो एक लिख लीजिएगा। और कितना संख्या पर हुआ, तो बारह पर हुआ। कैसे बारह पर हुआ, क्योंकि पहले से ग्यारह संख्या और एक उसके आने के बाद बारह संख्या हो गया। आने के बाद तो हम माने हैं सब साढ़े सात होगा, और वो आया तो औसत को एक से बढ़ाया तो बारह का न बढ़ा होगा, औसत तो सबका होता है तो सबका बढ़ा होगा, तो बारह गुने एक कर लीजिएगा, ये आपका बारहवीं संख्या निकल के आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा, उन्नीस दशमलव पाँच। एग्जाम हॉल में आपको ऐसे करना था और बेसिक से ऐसे करना था। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला बारह नंबर क्वेश्चन है, ये किसी वस्तु को एक निश्चित मूल्य पर बेचने पर एक महिला को तीस प्रतिशत का लाभ होता है। यदि वह इसे दोगुना मूल्य पर बेचती है तो उसे अर्जित लाभ कितना प्रतिशत होगा। यानी एक वस्तु को एक महिला किसी भी मूल्य पर बेची है तो उसको तीस प्रतिशत लाभ हुआ। अब वो कहती है कि इस वस्तु को हम दोगुने मूल्य पर बेचेंगे तो मेरा लाभ प्रतिशत क्या होगा वो आप बताइए। तो मान लेते हैं कि वस्तु का क्रय मूल्य यानी सीपी कितना होगा, तो 100 यूनिट होगा या 100 होगा, ठीक है। अब इसको बेचने पर 30% का क्या मिला, लाभ मिला फर्स्ट केस में, तो 30% लाभ मिला होगा तो कितना में बिकेगा, कहिएगा इसमें 30% ऐड करना पड़ जाएगा और 100 का 30% 30 होगा तो ये 130 में बिका होगा। और फिर महिला अब क्या कहती है कि वो यदि दुगुने में बेचती, यहाँ कहा गया दोगुने मूल्य पर बेचती है तब लाभ बताइए। वो बेच रही है 130 में, 100 का सामान था तो 30% लाभ हुआ। अब वो दोगुने मूल्य पर बेचेगी तो 130 के दोगुना पर बेचेगी, तो अब नया एसपी कितना हो जाएगा, आप निकालिएगा न्यू एसपी, तो न्यू एसपी यानी न्यू सेलिंग प्राइस, तो अब आपका कितना हो जाएगा, इसका दो गुना, दो गुना लिखिएगा तो 260। पहले 130 में बेच रही थी, अब 260 में बेचेगी। और क्रय मूल्य तो 100 है, आपसे लाभ पूछा गया तो 100 का सामान कितना में बिक रहा, 260 में, तो 160 ज्यादा में बिक रहा है, तो लाभ कितना का होगा, 160% का। अब ऐसा क्यों, क्योंकि 100 से कोई चीज जितना ज्यादा हो उतना ही वो प्रतिशत में भी ज्यादा होता है। जैसे आप यहाँ देखिए 100 से 30 ज्यादा था ना, तो प्रतिशत में भी 30 था, यानी 100 से कोई भी चीज जितना ज्यादा हो वो रियल में भी उतना ही ज्यादा होगा प्रतिशत में, क्योंकि प्रतिशत निकालने जाएंगे तो तुलना 100 से करेंगे, नीचे में 100 आता है और 100 से 100 कट जाता है, इसीलिए 100 से 160 ज़्यादा है तो प्रतिशत में भी आपका आंसर क्या आ जाएगा, 160% लाभ होगा जब वो दोगुने मूल्य पर बेचेगी तब। अब अगला क्वेश्चन टाइम एंड वर्क का है। इस क्वेश्चन को आप कीजिएगा, ए और बी मिलकर कोई काम 20 दिनों में कर सकते हैं।
जबकि बी अकेले उसे 25 दिनों में पूरा कर सकता है। उसी काम को ए अकेले पूरा करने में कितना दिन लेगा? अच्छा, दोनों आदमी मिलते हैं तब कितना दिन लगता है? तो कहिएगा आप ए प्लस बी जब दोनों आदमी मिलके काम करते हैं तो ए और प्लस बी मिलकर उस काम को कितना दिन में कर लेते हैं? तो 20 दिन में कर लेते हैं, तो 20 डे लिख लीजिएगा। और कौन फिर बी अकेला करता है तो बी अकेला उस काम को 25 दिन में कर देता है। तो टोटल काम निकालिएगा, इन दोनों का क्या ले लीजिएगा आप, इन दोनों का एलसीएम ले लीजिएगा, इन दोनों का एलसीएम लेके टोटल काम निकालिएगा तो 20 और 25 का एलसीएम कितना आ जाएगा? आप कहिएगा 20 और 25 का एलसीएम 100 होगा, यानी टोटल काम कितना था 100 था, और इसको 20 दिन लगा, ये दोनों मिलके किए तो, तो इन दोनों का क्षमता कितना होगा प्रत्येक दिन के लिए, 5 क्षमता से ये लोग काम कर रहे होंगे। 20 दिन लगा है दोनों को 100 काम करने में, तो प्रत्येक दिन 5 क्षमता से काम हो रहा होगा। और उसी प्रकार बी को लगा 25 दिन, तो बी प्रत्येक दिन 4 क्षमता से काम कर रहा होगा। यानी ए बी मिलते हैं तो 5 के क्षमता से काम हो रहा है, बी अकेला 4 क्षमता से काम किया तो इसमें ए का क्षमता कितना होगा? आप कहेगा ए का क्षमता 1 होगा। सभी जगह हम क्षमता को घेर के लिखते हैं। और बी का क्षमता कितना होगा? 4 होगा। तो दोनों मिलके 5 हो गए और बी अकेला यहाँ 4 था। आपसे पूछा ए को कितने दिन लगेंगे, अकेले पूरा करेगा तब। अब ए को कितना समय लगेगा, तो कहिएगा ए का क्षमता तो प्रत्येक दिन एक एक का है और टोटल 100 काम था हमारे पास, और वो एक एक काम करेगा तो उसको कितना दिन लग जाएगा, 100 दिन लग जाएगा। कहाँ है 100 दिन? आपके ऑप्शन नंबर सी में क्या था, 100 दिन। ये सब प्रश्न इजी होते हैं, ये सब प्रश्न सभी बच्चे करेंगे। जो प्रश्न पीछे आया था वो भी कुछ टफ प्रश्न थे और कुछ प्रश्न ऐसे थे जिसमें कैलकुलेशन में आप समय अपना बचा सकते थे। अब इस प्रश्न को देखिएगा, ये प्रश्न कह रहा है एक महिला घर से कार्यालय तक 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाती है और 70 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस लौटती है, तो यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल बताइए। यहाँ दूरी सेम है ना, वो घर से कार्यालय जाती है, कार्यालय से घर आती है, दूरी सेम है और दो अलग अलग चाल से तय कर रही है, तो औसत चाल के लिए बोले तो एवरेज वेलोसिटी क्या फार्मूला आपको लगाना है, टू गुने एक्स वाई और बट्टा में x plus y, x plus y. तो आप क्या कीजिएगा, टू गुने चालीस और गुना में क्या कीजिएगा सत्तर, और नीचे क्या कीजिएगा चालीस प्लस सत्तर, तो आपका क्या आ जाएगा एक सौ दस। अब एक जीरो से आप एक जीरो काट लीजिएगा, अस्सी और अस्सी को सात से गुना कर लीजिएगा तो पाँच सौ साठ, और पाँच सौ साठ में ग्यारह से भाग देना है, भाग दे लीजिएगा पचास बार में पूरा पूरा आपका कट जाएगा, दस बच जाएगा, तो दस बट्टा ग्यारह आपका आंसर क्या आ जाएगा, पचास पूर्णांक दस बट्टा ग्यारह किलोमीटर प्रति घंटा। कहाँ था? ऑप्शन नंबर बी में। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए केवल आपको फॉर्मूला मालूम होना चाहिए था, और कौन सा फॉर्मूला, तो एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला जब दूरी कांस्टेंट हो तब। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है 16 और 320 का तृतीय समानुपाती। अब तृतीय समानुपाती थर्ड प्रोपोर्शन को बोलते हैं, ये रेशियो का प्रश्न है और यहाँ से दो तीन प्रश्न पूछे जाते हैं। कभी आपसे तृतीय समानुपाती, कभी मध्य समानुपाती, कभी चतुर्था समानुपाती। आप पीछे का क्लास देखे होइएगा तो वहां भी इस टाइप के प्रश्न आ चुके हैं। यहाँ आपसे क्या पूछा, तृतीय समानुपाती, दो संख्या देगा आपसे तृतीय समानुपाती पूछेगा तो आप दूसरे संख्या का स्क्वायर कर दीजिएगा। दूसरे का स्क्वायर यानी 320 का क्या करेंगे, स्क्वायर। तो 320 का स्क्वायर क्या होगा, 320 और गुना में 320 और बट्टा में पहले संख्या से भाग देना है। किसी का स्क्वायर मतलब दो बार गुना करना और पहले संख्या से भाग देंगे तो पहला संख्या 16 है, 16 दूना 32 काट लीजिएगा तो कितना बार में कट जाएगा आपका, 20 बार में, और 20 को गुना कर लीजिएगा 320 से तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, चौंसठ पर डबल जीरो। कहाँ है चौंसठ पर डबल जीरो, तो ऑप्शन नंबर ए में। ये सब प्रश्न आप आसानी से बना लीजिएगा अगर आपको वो फॉर्मूला याद रहेगा तब। अब अगला ही क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन इजी है लेकिन खूब क्वेश्चन में घुमा दिया है, लाइन को खूब घुमाया है। एक स्टेप आप इधर से उधर किए तो आप गलत आंसर निकाल लीजिएगा। क्वेश्चन में कहा 18 और 24 दोनों से विभाज्य सबसे छोटी संख्या के अंकों के योग का वर्ग ज्ञात कीजिए। समझे क्वेश्चन? क्वेश्चन का 18 और 24 से विभाजित सबसे छोटी संख्या बताइए। तो आप कहिएगा 18 और 24 से विभाजित सबसे छोटी संख्या 72 है। कैसे निकाले? तो इन दोनों का लौसा ले लेंगे, छोटी से छोटी संख्या तो लौसा होती है, तो 18 24 का लौसा लिए, अब 72 आया। संख्या के अंकों के योग का वर्ग, तो अब इसके अंकों का आप योग कीजिएगा तो क्या कहिएगा, 7 प्लस 2, तो अंकों का योग कितना आ गया, 9 आ गया। तो अंकों का योग 9 आया। अब इसका वर्ग आपसे पूछा जा रहा है तो इसका वर्ग कर दीजिएगा, 9 का वर्ग कितना, 81। कहाँ था 81? आपके ऑप्शन नंबर ए में क्या था, 81। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन कहा गया है एक डिस्काउंट स्कीम में 500 रुपये के अंकित मूल्य पर 50% की छूट है, लेकिन अंत में इसे 200 में बेचा गया, ग्राहक को कितनी अतिरिक्त छूट मिली? सबसे पहले तो इसका अंकित मूल्य कितना था, 500 था, और इस पे पहले 50% छूट दे दिया गया। 50% बोले तो आधा कर दिया गया, यानी कितना छूट दे दिए यहाँ से, 50% छूट दे दिए। तो 50% छूट देने के बाद ये आधा हो जाएगा, तो 500 कितना हो जाएगा आपका, 250 हो जाएगा, यानी दो सौ पचास होगा। लेकिन 250 में भी इसको नहीं बेचे, यहाँ से फिर कुछ छूट देके इसको हम 200 में बेच दिए हैं। कितना में बेच दिए? 200 में बेच दिए। तो अब एक्स्ट्रा कितना छूट दिए हैं? तो आप कहिएगा एक्स्ट्रा छूट आप यहाँ से कितना का दिए? 50 का दिए। तो रुपया में यानी यूनिट में ना 50 का छूट दिए, प्रतिशत में बताइए कि कितना का छूट दिए, तो आप कहिएगा 50 का छूट दिए। किस पर? तो अढ़ाई सौ पर। अढ़ाई सौ आ गया था, वहां से 50 छूट दे के 200 में बेचे, तो 50 का छूट किस पर से? अढ़ाई पर सौ पर से। और प्रतिशत में लाना हो किसी को तो 100 से गुना करेंगे। अब इसको काटिएगा तो एक बट्टा पाँच होगा, एक बट्टा पाँच आपका कितना प्रतिशत होगा? 20% होगा। आपके ऑप्शन नंबर बी में क्या था? 20%। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, समझ के पढ़िएगा, क्वेश्चन इजी है लेकिन जल्दबाजी में इन सब प्रश्न में आप गलती कर जाइएगा। क्वेश्चन कहता है यदि संख्या 40 में 40% की वृद्धि की जाती है तो वास्तविक वृद्धि ज्ञात कीजिए। यानी वृद्धि कितना हुआ वही बताइए, ये मत बताइए कि वृद्धि के बाद वो संख्या कितना हो गया। तो आप कहिएगा 40 संख्या पहले से था और इसमें वृद्धि कितना किए, 40% किए, तो प्रतिशत हटाएंगे और नीचे में 100 आएगा, प्रतिशत हटेगा नीचे में 100 आ जाएगा और इसको सॉल्व कीजिएगा तो 16 आएगा। इसका आंसर क्या करना है, 16 करना है। और जल्दबाजी में आप क्या कीजिएगा, 40% वृद्धि किए ना तो 40 पहले था, 16 बढ़ जाएगा, 56 हो जाएगा। 56 भी ऑप्शन में दे रखा है, लेकिन आपसे पूछा क्या कि वास्तविक वृद्धि बताइए कि वृद्धि कितना किए, तो वृद्धि आप कितना का किए, 40 का 40% यानी 16। अब अगले क्वेश्चन को देखिएगा। अगला क्वेश्चन बोर्ड मास का है और बोर्ड मास का प्रश्न जब भी आएगा ना तो केवल बोर्ड मास को सॉल्व करना है, जो जो क्रिया पहले करना होता है उसको आप कीजिएगा। अब यही प्रश्न है तो इस प्रश्न में एक जगह ऑफ है, एक जगह भाग है। ऊपर पहले भाग का क्रिया कर लेंगे तो एक बट्टा छः में एक बट्टा छः से भाग देंगे तो एक आ जाएगा और उसको गुना करेंगे एक बट्टा छः से तो ऊपर में आपका क्या रहेगा, एक बट्टा छः रहेगा। और फिर बड़ा बट्टा लगा लेंगे, यहाँ तो पहले ऑफ का काम करेंगे तो एक बट्टा छः और ऑफ में है एक बट्टा छः, तो यहाँ क्या लिखेंगे, इधर एक बट्टा छः लिखे रहेंगे और भाग है तो भाग लिख देंगे और ऑफ को सॉल्व कर लेंगे तो एक बट्टा कितना आ जाएगा, एक बट्टा छत्तीस आ जाएगा। और माइनस में इधर क्या लिखा हुआ है, एक बट्टा छत्तीस पहले से मौजूद है तो उसको भी आप लिख लीजिएगा। अब ऊपर में तो एक बट्टा छः ही है, ऊपर में आपका क्या है, एक बट्टा छः है, और नीचे इसको सॉल्व कीजिएगा तो एक बट्टा छः तो रहेगा और इस भाग को अब गुना में बदलिएगा तो छत्तीस ऊपर चल जाएगा, छत्तीस ऊपर जाएगा और नीचे छः रहेगा, काट दीजिएगा कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। कैसे इसको सॉल्व किए वो आप समझिएगा साइड में कि एक बट्टा छः रहेगा और ये गुना में बदल के छत्तीस पलट जाएगा, ये एक बट्टा छत्तीस छत्तीस हो जाएगा, फिर काटेंगे तो कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा, तो छः यहाँ लिख लिए। अब पहले से इस साइड माइनस में क्या है तो कहेगा एक बट्टा छत्तीस है।
अब इसको फिर ऊपर ले जाइएगा तो नीचे एक होता है, पलटेगा तो एक बट्टा क्या बन जाएगा ये, ये भी एक बट्टा छत्तीस और उस साइड एक बट्टा छत्तीस इसका इंतजार कर रहा है, माइनस में एक प्लस में एक माइनस में, कट के आंसर क्या आ जाएगा जीरो। कहाँ था जीरो, तो आपके ऑप्शन नंबर बी में क्या था जीरो। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, आज का आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस। ये भी प्रश्न इजी है, लेकिन कैलकुलेशन कैसे करें ताकि हम कम समय में करें, वो आपको इस प्रश्न में सीखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन पढ़ेंगे। क्वेश्चन कहा, अफजल की मासिक आय पैंतीस हजार है, वह अपनी मासिक आय का बीस प्रतिशत भोजन पर खर्च करता है, तीस प्रतिशत कपड़ा पर और पंद्रह प्रतिशत किराए पर खर्च करता है। अफजल प्रति माह कितनी धनराशि की बचत करता है? आप कहिएगा उसका आय कितना है, तो उसका आय आपका था पैंतीस हजार और वो खर्च कितना कितना किया, बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत। तो बीस और तीस पचास और पचास पंद्रह पैंसठ, वो पैंसठ प्रतिशत खर्च कर लिया। तो आय हमेशा अपने आप में सौ परसेंट और सौ में से पैंसठ प्रतिशत खर्च किए तो सौ में से पैंसठ को घटा लेंगे तो कितना बच जाएगा, पैंतीस प्रतिशत। यानी वो कितना बचत किया है, पैंतीस प्रतिशत। अब इस प्रतिशत को हटाइएगा, नीचे में दो जीरो आएगा, प्रतिशत हटता है तो नीचे में क्या आता है, दो जीरो आता है। तो एक स्टेप आप छोटा कर सकते हैं, इस प्रतिशत से दो जीरो को आप काट लीजिए, क्योंकि नीचे दो जीरो आएगा और दो जीरो से दो जीरो कटेगा। तो अगला स्टेप में आप क्या लिखिएगा, पैंतीस पर एक जीरो और गुना में पैंतीस। अब पैंतीस सौ को गुना कीजिएगा तो पैंतीस को पैंतीस से गुना कीजिएगा, बारह सौ पच्चीस पर एक जीरो आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। कहाँ है बारह सौ पच्चीस पर एक जीरो, तो ऑप्शन नंबर डी में। अब कम समय में कैसे किए, एक तो तरीका आपको पैंतीस का स्क्वायर मालूम होना चाहिए, इकाई अंक पाँच है, एक जोड़ दिए चार, चार दिया बारह, बारह सौ पच्चीस कर दिए। या वो आप नहीं याद है तो आप कैसे करते, एक जीरो तो लास्ट में आंसर में होगा और उसके बाद पाँच है, यहाँ भी पाँच है, पाँच को पाँच से गुना करेंगे तो पच्चीस होगा, यानी जीरो के बाद का अंक क्या होगा, पाँच होगा, एक जीरो तो होना है। और उसके बाद पाँच को पाँच से गुना करेंगे तो पाँच आएगा। जीरो के बाद कहाँ पाँच था, तो केवल यही ऑप्शन है जहाँ जीरो के बाद क्या था, पाँच था। तो आपका आंसर क्या हो जाता, डी हो जाता। तो आज का क्लास आप सीखे, क्लास आपको कैसा लगा, क्लास पसंद आया हो, इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्त साथी के बीच भी इस वीडियो को शेयर करें कि वहां पर बेहतरीन तरीके के साथ सोल्यूशन बताया जा रहा है, सब लोग आके यहां से लाभ लें। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care.